जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्मार्ट स्टडी यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चार अप्रैल 2022 के करंट अफेयर इस वीडियो के अंतर्गत डिस्कस करेंगे। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। और अगर आपने इन वीडियोस को फॉलो कर लिया तो आपके एग्जाम में करंट अफेयर से संबंधित कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा दोस्तों। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अच्छे क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिएगा, किन क्वेश्चन का आंसर आपको पता है। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर है, हाल ही में दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के नए एमडी कौन बने हैं, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो दिल्ली मेट्रो के जो रेल कॉरपोरेशन के जो नए एमडी बने दोस्तों वो विकास कुमार जी है। कौन है दोस्तों? विकास कुमार जी जो है वो दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के नए एमडी के रूप में बने हैं। यह है विकास कुमार जी जो कि नए एमडी बने हैं, इनके बारे में ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन जो अपना नेक्स्ट है, मार्च 2022 में भारत का कुल जीएसटी कर संग्रहण लगभग कितने लाख करोड़ हुआ है? ध्यान रखिएगा, मार्च वाले समय में पहली बार ऐसा हुआ है कि इतना सारा जीएसटी का कलेक्शन इंडियन गवर्नमेंट के हाथ में आया है। तो पहली बार ऐसा हुआ है, बहुत बड़ी मात्रा में जीएसटी का कलेक्शन हुआ है। आप देख सकते हैं कि लाख करोड़ में ये डेटा दिया हुआ है। तो ये जो एग्जैक्ट फिगर है वो 1.42 है। कितना है? 1.42 लाख करोड़ रुपए मार्च के महीने में जीएसटी से कर का संग्रहण किया है किसने? तो भारत गवर्नमेंट ने। ध्यान रखिएगा, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन जो है, इंडियन प्रीमियर लीग, इसका इस बार स्पॉन्सर जो कर रहा है वो कौन कर रहे हैं? तो टाटा जी कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा। तो टाटा आईपीएल के नाम से इस बार का संस्करण चल रहा है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पंद्रहवें नंबर का ये संस्करण है, इसके बारे में भी आपको ध्यान रखना है। तो आईपीएल 2022 का पहला शतक किसने जड़ा है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये जो शतक जड़ने वाले व्यक्ति हैं उनके बारे में आपको पता होगा। तो ये कौन है? तो जोस बटलर है। कौन है दोस्तों? जोस बटलर राजस्थान रॉयल्स की ओर से खेल रहे हैं। तो ध्यान रखिएगा कि जोस बटलर के द्वारा ये शतक जड़ा गया है, आईपीएल का पहला शतक, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में भी आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। अगला जो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है कि भारत का पहला स्वदेशी प्रशिक्षण विमान कौन सा है? तो स्वदेशी प्रशिक्षण विमान जो है वो कौन सा वाला है, मतलब कंप्लीट रूप से भारत में निर्मित है, तो वो है कौन सा? हंसा एनर्जी। इसकी बहुत सारी विशेषताएं हैं, कम फ्यूल खर्च करता है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें इसके बारे में जो कि एविएशन फील्ड में काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाली है। आइए जान लेते हैं हंसा एनर्जी के बारे में। तो हंसा एनर्जी जो है वो किसके द्वारा निर्माण किया गया है? तो हंसा एनर्जी जो ये पहला प्रशिक्षण विमान है, इसका निर्माण वैज्ञानिकों, वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद, राष्ट्रीय एरोस्पेस प्रयोगशाला C S I R नाल द्वारा स्वदेशी रूप से इसको डिजाइन किया गया है दोस्तों। तो कंप्लीटली रूप से स्वदेशी है, उसका नाम क्या है? हंसा एनर्जी। नाल के बारे में थोड़ा सा देख, देख लेते हैं। नेशनल एरो एरोस्पेस लिमिटेड के नाम से, एरोनॉटिक्स लिमिटेड के नाम से नाल को जाना जाता है, इसके बारे में ध्यान रखिएगा। इसकी स्थापना जो की गई थी वो 1959 नई दिल्ली में दोस्तों की गई थी नाल की स्थापना। वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद जिसको सी एस I R के नाम से जाना जाता है, उसके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। और इसके बारे में सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि ये भारत की पहली और सबसे बड़ी एरोस्पेस रिसर्च जो है वो फर्म है। तो नेशनल एरो एरोनॉटिक्स लेबोरेटरी के नाम से भी इसको जाना जाता है, इसके बारे में भी आप ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो हंसा एनर्जी किसके द्वारा निर्मित है? तो सी एस I R और एन ए एल के सहयोग से इसको स्वदेशी रूप से प्यारे दोस्तों निर्मित किया गया है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा था ये। लोकसभा के द्वारा किस क्षेत्र के लिए एक बिल पास किया गया जिसके माध्यम से तीन नगर निगम को एक इकाई के रूप में विलय कर दिया गया है। वहाँ पे तीन नगर निगम थे अलग अलग रूप से, उन तीन अलग नगर निगम को ये बोल सकते हैं कि एक मर्ज कर दिया गया और एक ही इकाई के रूप में निर्मित करने के लिए लोकसभा में ये बिल पास किया गया था। ये बात हो रही थी दिल्ली के बारे में और केजरीवाल जी बोल रहे थे कि एमसीडी के चुनाव जो है वो डिले कर दिए गए हैं। तो बाद में अमित शाह जी ने आपको पता होगा कि स्पीच में भी कहा था कि किस कारण से सारी चीज़ें की गई है, किस कारण से डिले किया गया है। करेक्ट आंसर यहाँ पे आपका कौन सा होने वाला है? दिल्ली होने वाला है। इसके बारे में दोस्तों ध्यान रखिएगा। अगला जो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है उस पर चलते हैं। और अगला क्वेश्चन पूछा गया है वो है कि हाल ही में किस राज्य ने नवीकरणीय ऊर्जा नीति को मंजूरी दी है? तो नवीकरणीय ऊर्जा नीति को मंजूरी देने वाला जो राज्य है वो कर्नाटक है दोस्तों, जो नवीकरणीय ऊर्जा नीति के ऊपर कार्य करेगा। पाँच साल, आने वाले पाँच साल के लिए प्रावधान किया गया है। लगभग ये बोल सकते हैं कि 2022 से लेकर 2027 तक नवीकरणीय ऊर्जा नीति के ऊपर कर्नाटक गवर्नमेंट जो है वो कार्य करने वाली है। इसके बारे में आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। थोड़ी सी डिटेल को देखेंगे कि कर्नाटक गवर्नमेंट के बारे में कि क्या क्या फैक्ट हैं। सबसे पहला तो इंपॉर्टेंट है कि कर्नाटक के जो गवर्नर है वो थावरचंद जी गहलोत हैं, ये आपको अच्छे तरीके से पता होगा। इसके बाद मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई जी जो हैं वो मुख्यमंत्री की सीट पर हैं। उच्च न्यायालय के जो उच्च न्यायालय जो है वो कर्नाटक में है और कर्नाटक उच्च न्यायालय के नाम से इसको जाना जाता है। मुख्य न्यायाधीश यहाँ के चीफ जस्टिस जो हैं वो कौन है? तो ऋतुराज जी अवस्थी जो हैं वो कर्नाटक हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। कर्नाटक की राजधानी दोस्तों कौन सी है? तो ध्यान रखिएगा बेंगलुरु है। कर्नाटक में टोटल झीलों की संख्या जो है वो थर्टी तीस झीलें हैं मुख्य रूप से। विधानसभा या विधानमंडल की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ का विधानमंडल द्विसदनीय है, ध्यान रखिएगा, जिसमें कि विधानसभा में 224 सीटें और विधान परिषद में 75 सीटें हैं। तो ध्यान रखिएगा विधानमंडल में total two two four plus seventy five total सीटों की संख्या विधानमंडल में है। लोकसभा की सीटें कर्नाटक वाले राज्य से जो आती है वो 28 आती है। राज्यसभा की सीटों की संख्या कर्नाटक से कितनी है? 12 है। इसके साथ ही इसके प्रथम गवर्नर की बात करें तो जय चामरेंद्र कुमार वोडियार जो थे वो यहाँ के प्रथम गवर्नर और प्रथम मुख्यमंत्री थे के चेंगलारैया रेड्डी जो थे वो कर्नाटक के प्रथम मुख्यमंत्री थे। तो ये डिटेल आपको ध्यान रखनी है। Current affair point of view से हो सकता है कि एग्जाम में क्वेश्चन बन जाए, क्योंकि आने वाले समय में यहाँ पे चुनाव होने वाले हैं और इस कारण से हो सकता है कि ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थावरचंद जी गहलोत काफ़ी चर्चा में थे, जब इनसे जो मंत्रालय था वो लिया गया था तो बाद में इनको गवर्नर बना दिया गया, इस कारण से ये गतिविधि की गई थी। ध्यान रखिएगा कर्नाटक के बारे में। इसी प्रकार से रेगुलर बेसिस पे आप बहुत सारी डिटेल को प्राप्त कर सकते हैं इन वीडियोज़ के माध्यम से। अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, भारत ने किस देश के साथ एक आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते economic corporation and trade agreement E C T A पर हस्ताक्षर किया है? तो ई सी टी ए पर हस्ताक्षर करने वाली जो कंट्री है वो ऑस्ट्रेलिया के साथ हस्ताक्षर, ये काफ़ी बड़ा एग्रीमेंट था दोस्तों, फ्री ट्रेड के बारे में भी ये एग्रीमेंट था। तो भारत ने किस देश के साथ ये आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता किया है? वो ऑस्ट्रेलिया के साथ किया है, ध्यान रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, जो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार द्वारा जारी सूचना के आधार पर किस राज्य में सबसे अधिक ओपन डेफिकेशन फ्री प्लस गांव जो है वो माने गए हैं? तो कहाँ पे ये गांव की संख्या मानी गई है? तो सबसे अधिक ओडीएफ प्लस गांव कहाँ पे है? ध्यान रखिएगा तेलंगाना में। कहाँ पे दोस्तों? तेलंगाना में सबसे ज़्यादा ओडीएफ मतलब ओपन डेफिकेशन फ्री प्लस गांव जो है वो माने गए हैं भारत सरकार की सूचना के अनुसार। बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है क्योंकि मोदी जी की गवर्नमेंट का मुख्य लक्ष्य स्वच्छ भारत अभियान है, इस कारण से एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। थोड़ा तेलंगाना के बारे में और आंध्र प्रदेश के बारे में देखें तो आप सभी को पता होगा कि 2 जून 2014 को अलग राज्य का दर्जा दिया गया था तेलंगाना को, और हैदराबाद, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के 10 साल के लिए राजधानी का प्रावधान किया गया था। एक नई राजधानी बन रही है जो अमरावती है, लेकिन 2014 में जब ये अलग हुए थे तो इन्होंने एक एग्रीमेंट किया था, ये बोल सकते हैं कि एक प्रकार से इन्होंने समझौता किया था कि 10 साल तक हैदराबाद ही कैपिटल रहेगी, उसके बाद कैपिटल अलग-अलग हो जाएगी। तो 2024 में अमरावती को कैपिटल का दर्जा दे दिया जाएगा और वो पूर्ण रूप से राजधानी शहर के रूप में विकसित हो जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है कि हैदराबाद और हम ये बोल सकते हैं तेलंगाना और आंध्र प्रदेश अलग कब हुए थे? 2 जून 2014 को अलग हुए थे। बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है, ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स। अगला जो क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन पूछा गया है वो क्वेश्चन क्या है कि किस एशियाई देश ने आर्थिक संकट के बीच देशव्यापी सार्वजनिक आपातकाल की घोषणा की है? मैंने पीडीएफ जो ये बोल सकते हैं कि smart study current affair Telegram channel पर इसका पूरा डिटेल डाल रखी है, आप वहां पे जाके उसको देख सकते हैं। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि किस एशियाई देश ने आर्थिक संकट के बीच देशव्यापी सार्वजनिक आपातकाल की घोषणा की है, वो कंट्री है कौन सी? श्रीलंका। बहुत भयंकर स्थिति हो रखी है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो है, यहाँ पे मतलब कि ये बोल सकते हैं कि इनके फॉरेक्स रिजर्व में जो डॉलर होता है वो बहुत ज़्यादा लगभग नहीं के बराबर हो गया है, और यहाँ पर बहुत बड़ी ये बोल सकते हैं कि आर्थिक आपातकाल की घोषणा यहाँ पर हो चुकी है। मतलब बोल सकते हैं कि बहुत महंगे, एक रिपोर्ट के अनुसार पाँच सौ रुपये किलो में चावल मिल रहे हैं, इतना ज़्यादा महंगा हो चुका है हर एक चीज़, जिसके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। तो भारत ने भी इनके लिए कुछ मदद भेजी है। तो ध्यान रखिएगा श्रीलंका अपना यहाँ पे सही उत्तर होने वाला है कि किस एशियाई देश ने आर्थिक संकट के बीच देशव्यापी सार्वजनिक आपातकाल लगाया है, श्रीलंका है। भारत में 360 के तहत आर्थिक आपातकाल लगता है और भारत की खुशकिस्मती है कि अभी तक कभी भी आर्थिक आपातकाल दोस्तों नहीं लगा है। ध्यान रखिएगा, ये इसी बेसिस पे श्रीलंका से कनेक्ट करके क्वेश्चन भारत के लिए बनाया जा सकता है। अपने अगले क्वेश्चन की बात करें तो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि global collaboration advance vaccinology training बैठक की मेज़बानी किसके द्वारा की गई है? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो इसका अपना सही उत्तर कौन सा होने वाला है दोस्तों? तो ध्यान रखिएगा, जिनेवा के द्वारा इसका, इसकी बैठक या ये बोल सकते हैं कि मेज़बानी की गई है। Global collaboration advance vaccinology training बैठक की मेज़बानी किसके द्वारा? तो जिनेवा के द्वारा की गई है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आई होप आपको ये अच्छे तरीके से 10 क्वेश्चन डिटेल के साथ समझ में आए होंगे। आने वाले वीडियोस में और भी ज़्यादा आपको डिटेल मिलने वाली है, बहुत कुछ आपका रिवीजन भी होने वाला है। तो इसी प्रकार से वीडियोस के साथ जुड़े रहिए। Thank you, thanks for watching. जय हिंद, जय भारत। रेगुलर बेसिस पे क्लास आती है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।